क्या आप ये जानते हैं जब हम नरसली से कोई पौदा खरीद के लाते हैं तो उस पौदे पर उस टेम बहुत ज़्यादा फूल आते हैं जब पौदे को हम घर ले आते हैं तो पौदे पर बिल्कुल फूल अना बंदी ही हो जाता है तो दोस्तो आज हम उसी सिक्रेट फटलाजर के बारे में बात करेंगे यानि की गौदा के पौदे के लिए जो की खास करके नरसली वाले उस फटलाजर को यूज करते हैं नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में दोस्तों हम ऐसे फटलाजर जो बताने जा रहे हैं आपको उनसे आपका पौधा वह तेजी से गिरूत करेगा और पौधा फूलों से भर जाएगा तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो आईए दोस्तों जानते हैं गुलाब की केर टिप्स के बारे में सर्दियों के मौसम में गुलाब के पौधे में हमें ज़्यादा पानी नहीं देना चाहिए और हम वोई फटलाजर रियूज करें जो की सर्दियों में गुलाब के पौधे के लिए बेहत जरूरी है और दोस्तो इस पौदे के लिए दूप की सबसे ज़्यादा आवसकता होती है दूप में जितना ज़्यादा गुलाब का पौदा रहेगा आपका पौदा उतना ही हल्दी रहेगा और फूल का साज भी बहुत बड़ा रहेगा सरदियों का मौसम गुलाब के लिए सबसे अच्छा मौसम है तो अब दोस्तो हमें गुलाब के पौदे से ज़्यादा फूल लेने के लिए पौदे को घना करना है यानि कि एक जहाड की तरह करना है यदि पौदे पर एक दो साका ही होंगी तो एक दो ही फूल किलेंगे जैसे कि आप मेरा दूसरा पौदा बगल में देख रहे हैं दोस्तो इसकी मैं कंडिशन बताऊंगा इस पर दो साका हैं क्यों निकली हो इस पर क्यों जाता है तो दोस्तो जो नीचे से साका इस पौदे की आप देख रहे हैं क्योंकि जब कोई नीचे साका निकलती है मिट्टी की तरफ से तो उस साका को हमें तोड़ देना चाहिए तो दोस्तो ये मैंने पूरा इसकी जो कलिया होती है तोड़ तोड़ के मैंने फूल खिले नहीं दिया पौदे पर और पौदा घना कर लिया मैंने पौदा पूरी तरह से घना होने के बाद में अब देखिए इस पर फूल खिल रहा है वो बहुत अच्छे फूल खिल रहा है अब दूसरे पौदे की और बढ़ते हैं और नाहीं growth कर पाएगा केबल पूरी energy को वो पौदा अपनी इसी एक साका में लगा देगा तो दोस्तों आपको करना क्या है कि इस साका को अगर इस तरह से आपके पौदे पर है तो आपको उसे तोड़ देना है जब आप ऐसा कर लेंगे तो आपकी जो पौदे की growth है वो बह तोड़ा और बड़ा होने दें जब आप ऐसा कर लेंगे तो आपको जो अपडेट मिलेगा वह बहुत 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 अपडेट मिलेगा इस पौदे की तरह और इस पर गिरुत भी बहुत अच्छे से निकल कि आईगी तो दोस्तों आपको यह सबसे पहले काम करना है रखनी है अब दोस्तों इसे हमें दूब भी दिखानी है और ज्यादा पानी भी नहीं देना है अब चलते हैं जो फर्टिलाजर में आप लोगों को बताने जा रहा हूं कास करके इसे नरसली वाले यूज करते हैं अपने पौदों में तो आज उसी फर्टिलाजर को मैं जरूरी है तो दोस्तों आपको अपने पौदे पर ज्यादा फूल किलाने के लिए और पौदे की किरोत को बढ़ाने के लिए ये बॉन विल लेना बहुत ही जरूरी है अब दूसरा जो फर्टिलाजर है यह जो देख रहे हैं मेरे हाथ में यह हमने बर्मी कंपोस्ट लिया हुआ है मेरे पास दो पौदे हैं तो दोनों पौदों में 50 ग्राम बर्मी कंपोस्ट में डाल दूँगा और जो यह देख रहे हैं अब यह मैंने 30 ग्राम लिया हुआ है बॉन वी तो इन दोनों पौदों में हम इसे डालेंगे दोस्तों अभी इन पौदों की में गुड़ किये लेते हैं तो ये देखिए दोस्तों हमने गुड़ाई इन पौदों की पूरी तरह से करने के बाद में जो बॉन्वील लिया हुआ है उसे हम दोनों पौदों में डाल देंगे मिट्टी को अलके आस से हम बारीक कर लेंगे इस तरह से अब चलिए इस बॉन्वील को हम दोनों पौदों में डाल लेते हैं तो ये 30 ग्राम जो लिया हुआ है बॉन्वील तो हम इसमें से आदा आदा डाल देंगे दोस्तों इस फर्टिलाजर को ही यूज करके नरसली वाले किसी भी पौदे पर फूल खिला देते हैं और हम लोग ये सोचते हैं कि नरसली से जब भी हम पौदे लाते हैं पौदे में तो फूल आ रहे थे घर पर इतने फूल क्यों नहीं है तो दोस्तों यही कारण है क्योंकि हम उसमें बॉन्वील नहीं देते तो आपको करना क्या है कि हर 10 दिन बार आप अपने गुलाब के पौदे में थोड़ा सा बॉन्वील दे सकते हैं उसके साथ बर्मी कंपोष्ट थोड़ा सा जरू डालें यदि बर्मी कंपोष्ट ना हो तो आप उसमें गोवर की खाथ डाल सकते हैं गोवर की खाथ फुली डीकंपोष्ट होनी चाहिए करीबन एक साल पुरानी लगवक और यदि आप कच्छी गोवर की खाथ डाल देंगे तो वो हमारे पौदे पर बिल्कुल काम नहीं करेगी तो आपको ये बिसेस ज्यान रखना है तो चलिए जल्दी से अब इस बर्मी कंपोष्ट को इन दोनों पौदों में डाल कर मैं तयार किये देता हूँ दोस्तो बैसे नर्सली वाले अपने पौदों पर केमिकल फर्टिलाजर भी यूज करते हैं लेकिन दोस्तो ये बिल्कुल और गैन की फर्टिलाजर है क्योंकि सर्दियों के मौसम में वो सबसे ज़्यादा बौन मीली यूज करते हैं तो देखिए दोस्तो मैंने यहाँ पर दोनों पौदे फर्टिलाजर डाल कर तयार अब कर दिये हैं अब इसमें हम डाल देंगे जरूत अनुसार पानी और पौदे को रख देंगे धूप में तो दोस्तो आपको अमारी आज की यह वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बताईएगा जरूल दोस्तो अभी तक आपने अमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सेयर करें ताकि अन्य लोगों को यह जानकारी मिल पाए अनली वीडियो में फिर मुलाकात होगी ठेंक्यू